उत्तर प्रदेश में लगभग 40 साल तक बाहुबली अतीक अहमद का आतंक कायम रहा, लेकिन एक महिला के श्राप ने अतीक अहमद के परिवार को मिट्टी में मिला दिया। अतीक और अशरफ की हत्या के बाद दबी जुबान से लोग इस महिला की चर्चा कर रहे हैं। लोगों का ये कहना है कि अतीक के परिवार को उस महिला का श्राप लगा है। दरअसल पूर्व विधायक राजू पाल की पत्नी पूजा पाल के नाम की चर्चा हो रही है। पूजा पाल की शादी के नौ दिन बाद ही विधायक राजू पाल की हत्या कर दी गई थी। तभी पूजा ने श्राप दिया था कि एक दिन अतीक भी उसी तरह से मारा जाएगा जैसे उसके पति की हत्या की गई है। आखिरकार पूजा पाल का वो श्राप सफल हो गया, क्योंकि कुछ दिन के अंतराल पर असद, अतीक और अशरफ की मौत हो गई। महज तीन दिन के अंतराल में बाहुबली अतीक अहमद के परिवार में तीन लोग कब्र में पहुँच गए। पहले अतीक के बेटे असद को एनकाउंटर में मार गिराया गया। उसके दो दिन बाद अतीक और उसके भाई अशरफ की गोली मारकर हत्या कर दी गई। इसलिए लोगों को अचानक पूजा पाल के दिए श्राप की याद आ गई। 18 साल पहले पूजा पाल ने रो रो कर कहा था, अतीक ने जैसे मेरे पति की हत्या की है, एक दिन उसकी भी हत्या वैसे ही कर दी जाएगी। लगता है अतीक के परिवार पर विधवा महिला का श्राप लग गया है। माफिया डॉन अतीक अहमद ने 2004 में लोकसभा चुनाव जीत लिया था। वह पहले से ही प्रयागराज पश्चिमी विधानसभा सीट से विधायक था। जब वह संसद बन गया तो विधानसभा की सीट खाली हो गई। माफिया डॉन अतीक अहमद ने 2004 में लोकसभा चुनाव जीत लिया था। वह पहले से ही प्रयागराज पश्चिमी विधानसभा सीट से विधायक था। जब वह सांसद बन गया तो विधानसभा की सीट खाली हो गई। अतीक ने अपने भाई अशरफ को इस सीट से मैदान में उतारा। इधर बसपा ने एक युवा चेहरे को अतीक अशरफ के आतंक का मुकाबला करने के लिए मैदान में उतारा। बसपा की टिकट से नेता राजू पाल ने चुनाव लड़ा था। राजू पाल के सामने पहली बार अतीक के कुनबे ने हार का स्वाद चखा था। राजू पाल की ये जीत अतीक अहमद को बर्दाश्त नहीं हुई। 2005 के जनवरी में विधायक बनने के कुछ दिन बाद राजू पाल की शादी पूजा पाल से हुई थी। इधर अतीक और उसका कुनबा अपनी हार का बदला लेने की प्लानिंग कर रहा था। आतंक के पर्याय अतीक को राजू पाल के विधायक बनने के साथ साथ उसकी शादी की खुशी नागवार गुजरी, लिहाजा राजू पाल की हत्या कर दी गई। लेकिन कहते हैं ना, दिल से दी गई बद्दुआ एक दिन ज़रूर बर्बादी का तूफान लाती है। राजू पाल की विधवा पूजा पाल की बद्दुआ ने भी एक दिन अतीक और उसके परिवार को बर्बाद कर दिया। Bureau report, Qvive network.